सो फ्रेंड्स चुनाव का दौर चल रहा है हमारे chhattisgarh में और ये चुनाव प्रक्रिया प्रचार प्रसार खत्म हो चुका है और हमारे साथ है मनोज भगत। मनोज भगत जी से जानेंगे कि इस साल का चुनाव का दौरा कैसे रहा, प्रचार प्रसार कैसे रहा, कैसा एक्सपीरियंस रहा, उसके बारे में बताएँगे। जी मनोज भगत जी,
सबको नमस्कार, सुनने वालों को, जितने भी दर्शक हैं। तो क्या पूछे थे?
कैसा रहा इस साल का चुनाव यात्रा और प्रचार प्रसार कैसा रहा, सब जनता तक पहुँच पाए क्या आप?
अच्छा, हाँ हाँ, अभी अभी हम लोग ने जैसे ही नामांकन भरा, पूरे जोर शोर से बाजा नगेड़ा लेके पूरे समर्थकों के साथ, तब से आज तक, आज लास्ट यानी अंतिम दिन, अंतिम दिन है चुनाव प्रचार का, लोगों तक पहुँचने का।
हम्म।
इतने दिनों में काफ़ी कुछ सीखने को मिला, काफ़ी कुछ अनुभव हुआ, काफ़ी कुछ देखने को मिला, लोगों के भावनाओं को, लोगों के जीवन शैली को, लोगों का रहन सहन को, लोग कैसे जीवन यापन आज भी कर रहे हैं, सब देखने को मिला। तो मैं कहना चाहूँगा कि ये जो सिस्टम लाए हैं बाबा साहब भीमराव अंबेडकर, उसको तहे दिल से धन्यवाद कहूँगा कि ये थोड़ा मोड़ा जानते हैं, इतिहास पढ़े हैं तो जानते हैं कि पहले किस तरह से इस क्षेत्र को हासिल करने के लिए, किसी भी क्षेत्र को हासिल करने के लिए बड़े राजा लोग हुए, महाराजा हुए, छोटे सामंत लोग हुए, वो बलपूर्वक अपना शक्ति दिखा करके क्षेत्र को हासिल करते थे और राज करते थे। लेकिन ये धीरे धीरे बदलाव आया, आज बेहतर स्थिति में जीवन अपन जी रहे हैं और बेहतर से बेहतर आज की जीवन शैली को लोग बाग एंजॉय कर रहे हैं। पहले के जो समय था, ये सब चीज़ों के लिए सपने देखते थे, जो आज लोग बाग जीवन यापन उसको महसूस कर रहे हैं, उसको जी रहे हैं। तो मैं कहना चाहूँगा कि कल मतदान होना है chhattisgarh में, chhattisgarh के कुछ जिला में कल सत्रह तारीख है। तो अपील करूँगा सभी मतदाताओं से कि अपना मत का प्रयोग ज़रूर करें, बहुत बड़ा अधिकार मिला है हम लोगों को, और अपना जो भी योग्य प्रत्याशी हो उसको विजय बनाएँ और लोगों को भी ए, मतदान करने के लिए ए, कहें। तो मैं ये चाहूँगा कि लीडर्स लोग से भी जिन्होंने उम्मीदवार बने हैं और छोटे बड़े लीडर जिला स्तर के, बड़े स्तर के और निम्न स्तर के, मतलब निम्न नहीं बोलना चाहिए, ग्रामीण स्तर के जो भी लीडर हैं, उनको कहना चाहूँगा कि समाज के विकास के लिए, व्यक्ति के विकास के लिए काम करें। आज चुनाव है और कल से मिलना जुलना बंद कर दें, चुनाव आते रहेंगे जाते रहेंगे, समाज हमेशा रहेगा। और समाज को बेहतर बनाने के लिए हम सब मिल के काम करें। काहे कि पहले का जीवन शैली अलग था और आज जीवन शैली जो है, आज जितने इतने सारे लग्जरी देख रहे हैं, बहुत बड़े लोगों ने मेहनत किया इस दिन को बनाने के लिए। और दुख की बात ये होता है कि एक तरफ हमारा समाज बहुत ऊंचा लग्जरी लाइफ स्टाइल जी रहा है और दूसरे तरफ एक एक तबका है, एक कहना चाहिए कुछ लोग पीछे रह गए हैं, उनको भी इस धारा में जोड़ने का प्रयास करें। काहे कि आज भी मैं दौरा कर किया, आज तक दौरा किया जितना भी, कुछ लोग ऐसे जीवन यापन कर रहे हैं जो आज भी गुफा में जीवन यापन कर रहे हैं, छोटे मोटे सुख सुविधाओं के लिए तरस रहे हैं। तो मेरा ये कोशिश रहेगा कि छोटे से छोटे लोगों को साथ लेके चलूँ और इस दुनिया में जो भी जीने के लिए, जो भी जीवन शैली जीने के लिए अच्छा से अच्छा, बेहतर से बेहतर अपना जीवन यापन को जी सकें। धन्यवाद।
जी, मतलब ऊँचे लोग और निम्न लोग की जो बीच में खाई है पूरी हो पाएगी समानता की दृष्टि से।
अगर हम लोग मेहनत करें, जो भी पढ़े लिखे हैं, थोड़ा सा जागरूक हैं, जो जागे हुए लोग हैं, उन लोग भी नीचे जो नहीं जान रहे हैं, जो इस परिवर्तन को,
जो कुछ लोग को मूलभूत सुविधाएँ मिल नहीं रही मतलब कुछ लोगों को।
हाँ हाँ, कुछ लोग जो अच्छा खासा जीवन यापन कर रहे हैं, तो जागरूकता पहले लाना पड़ेगा, लोगों को जागरूकता लाना पड़ेगा, तब उनको समझ आएगा, उसके बाद बदलाव लाएगा। काहे कि देख रहा हूँ कि कुछ दिनों से दो पार्टी यहाँ पे शासन कर रही है, बीजेपी या कांग्रेस, तो उसमें बदलाव लाना बहुत ज़रूरी है। लोकतंत्र में बदलाव आते रहते हैं तो सुधार होते रहता है, ऐसा मैं महसूस करता हूँ।
जी, आज चुनाव प्रचार प्रसार का आखिरी रात है मतलब कल मतदान मतदान है तो आखिरी रात असली रात रहती है बोलते हैं इस रात के संबंध में कुछ बोलना चाहेंगे?
जो आप लोग ठान लिए हैं, इतना लीडर्स लोग दौरा किए, उम्मीदवार लोग दौरा किए और जो भी कार्यकर्ता लोग दौरा के बताए हैं कि पार्टी का चाहे निर्दलीय प्रत्याशियों का क्या क्या सुझाव रहा, आगे विधायक के या फिर नेता चुन देते हैं उसको तो काम क्या करेंगे, आपने सुन लिया है तो मन बना लिए हैं, उस हिसाब से अपना मन को इधर उधर मत भटकाइएगा। जो आपको उचित कैंडिडेट लगे, किसी भी पार्टी का हो, आपको जो अच्छा लगे उसको वोट करिएगा।
जी, धन्यवाद। तो आप सुन रहे थे निर्दलीय प्रत्याशी मनोज भगत, क्षेत्र क्रमांक बारह, jashpur. धन्यवाद।